नमस्कार दोस्तों, Vishal Sharma advocate the legal headlines में आज आप अपने सभी दर्शकों का फिर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज दोस्तों मैं अपनी इस वीडियो के माध्यम से ऐसे लोगों को जो अपना पासपोर्ट बनवाना चाहते हैं नया, या अपना पासपोर्ट रिन्यू करवाना चाहते हैं, या अपने पासपोर्ट में अपने स्पाउस नेम अगर वो ऐड करवाना चाहते हैं तो उसकी प्रक्रिया क्या होगी, और बहुत आसान तरीके से बिना किसी दलाल के चक्कर में पड़े हुए आप लोग इसको ऑनलाइन कैसे कर सकते हैं, आप कहां पर जाकर, कौन सी वेबसाइट पर जाकर आप लोग उसको ऑनलाइन इस प्रक्रिया को आप कर सकते हैं अपने स्वयं के द्वारा। तो दोस्तों आइए शुरुआत करते हैं अपनी इस वीडियो को आगे बढ़ाते हुए। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो भी ऐसे लोग हैं जो कि अपने पासपोर्ट के लिए अपना आवेदन देना चाहते हैं या नया पासपोर्ट बनवाना चाहते हैं, या जिनका पासपोर्ट एक्सपायर हो चुका है अगर वो उसको रिन्यू करवाना चाहते हैं, या जिनकी शादी हुई है वो अपनी पत्नी का नाम या अपने पति का नाम अपने पासपोर्ट में जो ऐड करवाना चाहते हैं, तो दोस्तों जो हमारे भारत की जो, जो विदेश मंत्रालय की जो वेबसाइट है W W W dot passport India dot G O V dot in, इस वेबसाइट के ऊपर जाकर आपको आप अपने पासपोर्ट की सारी डिटेल आप लोग वहां पर फिल कर सकते हैं। वहां पर आपको पहले अपना एक अकाउंट बनाना होगा, कोई भी आप अपने जीमेल अकाउंट से भी आप लोग वहां पर लॉगिन कर सकते हैं जाकर, और वेरीफाई होने के बाद में अगर वहां पर आपको अपना फ्रेश पासपोर्ट अगर अप्लाई करना है तो वहां पर आपसे आपको ऑप्शन दिया जाएगा, आप लोग अपना फ्रेश पासपोर्ट अप्लाई कर सकते हैं वहां पर। या अगर आपको रिन्यू अगर करवाना है तो वहां पर रिन्यू का ऑप्शन भी है, वहां पर रिन्यू कर सकते हैं। या अगर किसी की शादी हुई है तो शादी के बाद में कोई अगर अपना सरनेम अगर चेंज करवा कर उसको अगर ऐड करवाना चाहते हैं या अपना कोई स्पाउस नेम डलवाना चाहते हैं तो उस वेबसाइट पर जाकर आपको उस कॉलम के अंदर ये सारे ऑप्शन आपको वहाँ पर मिल जाते हैं। और वहाँ पर आपको तत्काल या नॉर्मल आप कौन सा पासपोर्ट आप अप्लाई करना चाहते हैं यह भी आपसे पूछा जाता है। तो अगर आप लोग तत्काल अगर करना चाहते हैं तो उसकी फ़ीस कुछ ज़्यादा होती है, वहाँ पर आप लोग ऑनलाइन भी फ़ीस जमा कर कर आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। जब आप अपॉइंटमेंट आप लेते हैं तो वहाँ पर आपको कुछ पर्टिकुलर आपको स्लॉट्स आपको दिए जाते हैं उस वेबसाइट के द्वारा, जो कि आप अपनी सुविधा के अनुसार जो भी डेट आपके लिए कन्वीनियंट हो वो डेट आप वहाँ से सिलेक्ट करके आप अपने जो पासपोर्ट का जो ऑफिस है, जो आपका कंसर्न ऑफिस है, वहाँ पर आप जाकर अपना पासपोर्ट आप अप्लाई कर सकते हैं। आप अपने पासपोर्ट को रिन्यू करवा सकते हैं, आप लोग अपना उसको जो है फ्रेश भी अप्लाई कर सकते हैं, अपने स्पाउस नेम आप उसमें ऐड करवा सकते हैं। तो ये प्रक्रिया आपको ऑनलाइन ही करनी होगी। तो इस प्रक्रिया में कभी भी आपको किसी मीडिएटर की या कभी भी किसी दलाल की उसमें आवश्यकता नहीं होती है, बहुत ट्रांसपेरेंसी के साथ में। और अब तो ये इतना ज़्यादा ये प्रोसेस इतना अच्छा हो चुका है कि इसमें कभी भी किसी मीडिएटर की, किसी बिचौलिए की या किसी दलाल की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप लोगों के पास में जो आपके डॉक्यूमेंट्स आप लोगों से मांगे जाते हैं वो सारे डॉक्यूमेंट्स की डिटेल आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय आपको सारी डिटेल वहाँ पर सबमिट करनी होती है। और जिस दिन की आपको अपॉइंटमेंट मिलती है उस अपॉइंटमेंट वाले दिन आपको अपने डॉक्यूमेंट सारे अपने साथ में अपने पासपोर्ट ऑफिस के अंदर आपको लेके जाने होते हैं। और उसके बाद में दोस्तों अगर आपने अपना पासपोर्ट अगर नॉर्मल में अप्लाई किया है तो उसमें समय कुछ ज़्यादा लग जाता है, और अगर आप लोगों ने अपना पासपोर्ट अगर तत्काल में अप्लाई किया है तो उसमें आपका समय कुछ कम लग जाता है। और अपॉइंटमेंट के जिस दिन आप जाते हैं वहाँ पर, उससे कुछ ही समय में आप लोगों के घर पर आप लोगों का पासपोर्ट आपका डिस्पैच हो जाता है। तो आपके पासपोर्ट बनने से लेकर डिस्पैच होने तक, आपके पास में रिसीव होने तक, उसमें मैक्सिमम जानकारी आपको आपके मोबाइल पर एसएमएस के माध्यम से आपको प्राप्त होती रहती है, जो कि भारत सरकार के जो विदेश मंत्रालय जो passportindia.gov.in जो है, यहाँ से आपको मैसेज के माध्यम से आपकी कोई भी पासपोर्ट से संबंधित कोई अपडेट अगर होती है तो वो आप लोगों तक ज़रूर पहुँचाई जाती है। तो दोस्तों इस वीडियो जो है अगर कुछ आपके सवाल हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए, और इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप The Legal Headlines को, हमारे इस Channel को आप SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि जो हमारी अपकमिंग वीडियोज़ हैं उसके नोटिफिकेशन समय समय पर आप लोगों को मिलते रहेंगे। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।